हेलो फ्रेंड्स माई सेल्फ माही सिंग राजपूत एंड वेलकम बैक तो माई चानल जीके जीए स्कूइन तो फ्रेंड्स आज फिर से मैं आप लोगों के लिए करेंड अफिर का 25 कोस्टन का सीरीज लेकर आई हूँ जैसा कि आप लोग को पता होगा कि आप लोग विहार एसाई चाम्स के लिए प्रिपेर कर रहे हैं खुद को विहार एसाई चाम्स के कैंडिडेट हैं बैठने वाले हैं तो करेंट अफिर पर अकर आप अपनी पकड को स्ट्रॉंग कर लेते हैं तो आप काफी हद तक कटफ के करीब पहुंच जाएंगे और डेली बेसिट पर तो मैं सेट जो प्रोवाइट करती हूँ उसमें लेटिस्ट करेंट अफिर होता नहीं है चुकि बिहार एसाई का एकजाम टेल रहा है बहुत टाइम से हलाकि दिसंबर में प्रिडिक्ट किया गया है कि इसका एकजाम होगा में भी यह हो जाए तो अगर आप करेंट अफिर अभी से पकड़ बनाते हैं स्ट्रॉं करते हैं तो आपका कटफ काफी हद तक आप कटफ के करीब हो जाएंगे मैं पहले भी अपने चैनल पर करेंट अफिर डेली बेसिस पर प्रोवाइट कर रही थी बट वहाँ पर आप लोग उतना इंट्रेस्ट नहीं दिखला है करेंट अफिर में जिसकी वज़े से मुझे उसे रोकना पड़ा तो अगर आप आज से करेंट अफिर के इस टॉपिक को कंटिनियो इंट्रेस्ट लेकर पढ़ते हैं जैसा कि आप टेस्ट स्रीज में लगाते हैं तो मैं डेली बेसिस पर इसे भी प्रोवाइट करूँगी तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को जाकर विज़िट करें वहां पर मैं kontinu उस्ली इसपेशली बिहार SI कैंडिडि़ेट के लिए टिस्ट स्रीच करवा रही है। इसके अलावा आपको मेरे चैनल पर दोहचार 21 के घटना चक्र, बिहार अस्पेसल, बिहार SI and Enforcement Sub-Inspector के previous year questions already uploaded मिलेगे और भी मेरे चैनल पर आपको बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा, सीखने को मिलेगा, तो आप personally मेरे चैनल को जाकर फिजिट करें और वहाँ पर अगर आपको मेरा वीडियो इचाम के पॉइंट उपके उसे beneficial लगता है, useful लगता है, तो please friend, please मेरे चैनल को subscribe, like और जादा से जादा family and friends के साथ share करना ना भूले आप मुशे Facebook and Instagram पर भी follow कर सकते हैं, जिसका link मैं आपको description box में provide करूंगी for a PDF and latest update, please join with me on telegram channel and link is given in description box तो चलिए, यहाँ पर question number first दिया हुआ है कि हाल ही में किसे Tokyo Paralympic खेलों के लिए भारतिय दल का ध्वजवाहक चुना गया है option A is correct, मरियपन थंगावेल को next है कि हाल ही में कौन उत्राखंड के ग्यारवे मुख्य मंत्री बने है option B पुसकर शिंग धामी यह उत्राखंड के 11th चीफ मिनिस्टर बने है पुसकर शिंग धामी next है कि World Health Organization यानि WHO ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त गोसित किया है option B चीन को next हाल ही में कौन भारतिय वायो सेना यानि इंडियन एर फोर्स के नए उप्रमुक बने है option A इच करेक्ट विवेक राम चौधरी next है कि हाल ही में कौन भारतिय मूल के सत्रंज खिलाडी दुनिया के सबसे युवा ग्रांड मास्टर बन चुके है option D इच करेक्ट अभी मन्नियो मिस्रा next भारत भर में प्रति वर्स नेशनल चाटर्ड एकाउंटेंड डे यानि नेशनल सी ए डे कम मनाया जाता है option C इच करेक्ट फर्स्ट ओफ जुलाई को चलिए आगे है कि कौन सा राज हाल ही में भारत का पहला रेबिज मुक्त राज बन चुका है option D गोवा next हाल ही में कौन सभी प्रारूपों में भारत का प्रतिमिदित्व करने वाली सबसे कम उम्र की क्रिकेटर बनी है female क्रिकेटर है तो इसका correct answer option number B हो चाएगा सेफाली वर्मा जो सबसे कम उम्र की क्रिकेटर बनी है सेफाली वर्मा next है कि प्रति वर्स विश्व छुद्र ग्रह दिवस कम मनाया जाता है option C is correct third of June को हर वर्स विश्व छुद्र ग्रह दिवस मनाया जाता है किस्तिती को next है कि प्रति वर्स विश्व शोसल मीडिया दिवस कम मनाया जाता है option A is correct 30 जून को यानि 30 जून को विश्व सोसल मीडिया दिवस और विश्व छुद्र ग्रह दिवस ये दोनों डेट ये दोनों जो कारेकरम हैं दिवस हैं वो मनाया जाता है चलिए आगे है कि हाल ही में कौन Indian Federation of United Nation Association यानि IFUNA के नए अध्यक्ष निउक्त किये गए हैं बतला ये कौन निउक्त किये गए हैं अजय ठाकू, जमन मेमन, संभू नाच स्रिवास्तव या रविंदर चावला यहां पर जो नए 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 निउक्तियां होती हैं पोस्टों पे अलग-अलग भी भागों में तो वो आफके एक्जाम के point of view से काफी ज़्यादा beneficial और important है जिसका correct answer option number C हो जाएगा यानि संभू नाच स्रिवास्तव नेक्स्ट हाल ही में कौन डोप test में fail होने वाली पहली भारतिये महिला क्रिकेटर बनी हैं देखे सबसे कम उम्र की तो अभी हम लोग पढ़े से फाली वर्मा हैं बट डोप test में fail होने वाली पहली भारतिये महिला क्रिकेटर बनी है option D is correct अंसुला राओ next हाल ही में भारत ने किस आध्वूनिक मिसाइल का सफल परिक्षन किया है पृत्वी प्राइम, आकास प्राइम, अगनी प्राइम या नाग प्राइम बतलाईए इसका correct अंसर option number B हो जाएगा यानि अगनी प्राइम next है कि हाल ही में स्वक्ष भारत पुरुसकार दोहच्यार बीस के तहत किस राच को प्रथम अस्थान प्राप्त हुआ है तो अब बतलाई स्वक्ष राच की स्रेनी का दर्जा स्वक्ष भारत पुरुसकार दोहच्यार बीस के तहत किसे प्रदान किया गया है बिहार को, गुजरात को, महारास्ट को या मध्य प्रदेश को option C is correct गुजरात को नेक्स्ट है कि हाल ही में भारतिय मूल के किस दिवंगत अत्रिक्ष यात्री के नाम पर वानिचिक अंत्रिक्ष यान लौंच किया गया सुनिता विलियम्स, बेचेंदरी पाल, संगीता विलियम्स या कलपना चावला काफी easy question है its correct answer is option number D यानि कलपना चावला चलिए आगे है कि हाल ही में चिकित्सा के छत्र में नोबल पुरुसकार 2420 के लिए किसे चुना गया है its correct answer is option number D यानि उप्युक्त तीनों को हारवे जे अल्टर, चार्ल्स, एम राइस और माइकल हूटन इन तीनों को चिकित्सा के छत्र में नोबल पुरुसकार 2420 के लिए चुना गया है यहाँ पर पुरुसकारों से question आते है पिछले बार भी करेंट दे दिया था भारत रतने से related तो यहाँ पर आप इसे skip ना करें बिल्कुल यह तीनों नाम को इसक्यान कर जाए माइंड में हारवे, जे अल्टर, माइकल हूटन और चार्ल्स M. राइस चलिए आगे है कि हाल ही में किस दिथी को विस्व सिक्षक दिवस मनाया जाता है It's correct answer is option number D पांच अक्टूबर को विस्व सिक्षक दिवस मनाया जाता है वर्ल्ड टीचर्स डे पांच अक्टूबर को आप जो पांच सेप्टमबर को इंडिया में मनाया जाता है बढ़ यह ओल ओवर वर्ल्ड का बोल रहा है तो वर्ल्ड टीचर्स डे पांच अक्टूबर को तो आप इस प्रकार सिरीच से याद कर सकते हैं पांच सेप्टमबर इंडिया में उसके चेस्ट एक मन्थ बाद यानि पांच अक्टूबर को मनाया जाएगा वही सिच्छक दिवस बट वर्ल्ड में तो वर्ल्ड सिच्छक दिवस पांच अक्टूबर चलिए आगे है कि प्रती वर्ल्ड अंतरास्ट्री व्रिद्ध दिवस कम मनाया जाता है इट्स करेक्ट अंसरी जॉपसर नमबर ए फर्स्ट ओफ अक्टूबर को यानि महात्मा गांधी जैनती के एक दिन पहले अंतरास्ट्री व्रिद्ध दिवस मनाया जाता है तो सिरीज वाइज इस टाइप से आप अगर याद करेंगे तो याद करना आशान हो जाएगा मेरे पोइंट ओव यू से चलिए आगे है कि केंद्र सरकार ने 24 सितंबर 2020 को कितने राचियों को खुले बाचार से 9,913 करोड रुपे अतिरिक्त कर्ज लेने की मंजूरी दे दी है इट्स करेक्ट अंसरी जॉप्सन नमबर डी पांच चलिए आगे है कि हाल ही में कितने व्यग्यानिकों को सांती स्वरूप भटनागर पुरुसकार दोहर चार बीस दिया गया है कितने व्यग्यानिकों को दिया गया है तो उप्सन बी इच करेक्ट कुल 14 व्यग्यानिकों को दिया गया है सांती स्वरूप भटनागर पुरुसकार दोहर चार बीस का नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राच में मुख्य मंत्री किसान कल्यान योजना सुरू की जा रही है यह मद्य परदेश सरकार की पहल है मद्य परदेश गवर्णमेंट ने मुख्य मंत्री किसान कल्यान यूजना की पहल की है चलिए आगे है कि प्रती वर्स कितने वर्स से कम आयू के भारतिय बैज्यानिकों को सांती स्वरू भटनागर पुलसकार दिया जाता है ओप्सन सी पैतालिस फर्ष से कम एच के जो इंडियन सेंटिस्ट होते हैं ना उन्हीं को सांती स्वरु भटनागर पुरुस्खार प्रतिवर्ष दिया चाता है चलिए आगे है कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच एक प्रत्यक्च कारगो फेरी सेवा की सुरुवात की गई है ओप्सन डी इच करेक्ट भारत और माल दीव के बीच नेक्स्ट है कि हाल ही में भारतिय फिल्म एंड टेली बीजन संस्थान यानि FTII सोसाइटी के नए अध्यक्च कौन बने हैं ओप्सन सी सेखर कपूर तो इस वीडियो का लास्ट कुस्टन में आ रहे हैं हम लो तो चलिए फ्रेंड ये था इस करेंट अफेर सीरीच का लास्ट कुस्टन सौरी यहाँ पर 25 में 24 कुस्टन है आपको प्रोवाइट किया गया है तब तक के लिए जय हिंद जय भारत